नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों, पॉलिटी का ये प्रैक्टिस सेट पेपर है, इसमें क्वेश्चन नंबर है 30 और पासिंग स्कोर है 50%। तो चलिए लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को फॉलो करते हुए ये प्रैक्टिस सेट पेपर सेट किया गया है, जिसमें हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए 5 सेकंड का समय मिलेगा। क्या आप 50% स्कोर गेन कर पाते हैं? शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 1 आपसे पूछा गया है, अंतरराज्यीय परिषद की स्थापना किसके द्वारा की जा सकती है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, बात हो रही है अंतरराज्यीय परिषद की, तो इसकी स्थापना जो है राष्ट्रपति साहब के द्वारा होती है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। तृतीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो तृतीय पंचवर्षीय योजना जो है ये हेरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सर्वोच्च न्यायालय को कांग्रेस का तृतीय सदन किसने कहा था, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सर्वोच्च न्यायालय को कांग्रेस का तृतीय सदन लॉस्की ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य गरीबी का उन्मूलन के साथ में आत्मनिर्भरता प्रदान करना था। Right answer option number B. Next question देखते हैं। राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग का गठन कब हुआ था, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग का गठन 11 मई को हुआ था सन 2000 में। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। जन्म मृत्यु पंजीकरण कराना कितने दिनों में जरूरी होता है, क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो जन्म मृत्यु पंजीकरण कराना जो है ये 21 दिन के अंदर जरूरी होता है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस कानून के अंतर्गत उच्च न्यायालय की समस्त कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में हुई, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो उच्च न्यायालय की समस्त कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 348 के तहत हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत की पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थी, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत की पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त option number B S Rama Devi, option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत का 25वां उच्च न्यायालय इनमें से कौन सा है, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो भारत का 25वां उच्च न्यायालय जो है अमरावती का उच्च न्यायालय है, ऑप्शन नंबर डी यहां सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लगातार कितने दिन उपस्थित, माफ करिएगा, लगातार कितने दिन अनुपस्थित रहने पर संसद की सदस्यता समाप्त हो सकती है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो लगातार अगर 60 दिन तक संसद में अनुपस्थित रहते हैं संसद सांसद तो उनकी सदस्यता जो है समाप्त हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रशासनिक सुधार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो प्रशासनिक सुधार आयोग के पहले अध्यक्ष मोरारजी देसाई थे। राइट आंसर है option number C. Next question देखते हैं, संघ सरकार से राज्यों को वित्तीय सहायता कौन प्रदान करने की सिफारिश करता है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संघ सरकार से राज्यों को वित्तीय सहायता प्रदान करने की सिफारिश नीति आयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति की चुनाव की प्रक्रिया में प्राइमरी, पहली प्राइमरी कहां पर होती है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अमेरिकी राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया में पहली प्राइमरी जो है ये आपकी न्यू हैम्पशायर में होती है। Right answer option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है, पंचायती राज किस प्रकार की व्यवस्था है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पंचायती राज जो है एक स्थानीय स्तर पर स्वशासन की, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की और त्रिस्तरीय अच्छी शासन की व्यवस्था है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दल बदल निरोधक अधिनियम कब पारित हुआ था, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो दल बदल निरोधक अधिनियम जो है ये 30 मार्च को पारित हुआ था 1985 में। राइट आंसर है यहां पर ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, भारत में कौन एकमात्र राज्य है जहां सामान्य सिविल सर्विस सिविल कोड, भारत में कौन सा एकमात्र ऐसा राज्य है जहां पर सामान्य सिविल कोड लागू है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सामान्य सिविल कोड जो है गोवा में लागू है। राइट आंसर है option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है, लोक निधि का अभिभावक किसे कहा जाता है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो लोक निधि का अभिभावक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1946 में निर्मित भारत सरकार में उन्नीस सौ निर्मित 1946 में निर्मित सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे, बतलाइए।
चलिए देखते हैं, तो 1946 में निर्मित सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति जो हैं जवाहरलाल नेहरू जी थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रपति जी के अध्यादेश की शक्ति किससे प्रेरित है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो राष्ट्रपति जी के अध्यादेश की शक्ति जो है भारतीय सरकार अधिनियम 1935 से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी यहां से उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अनुदानों की मांग कौन कर सकता है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो अनुदानों की मांग जो है कार्यपालिका कर सकती है। राइट आंसर है option number C. Next question देखते हैं, संचित निधि से भुगतान की प्राधिकार किससे मिलता है, क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो संचित निधि से भुगतान की प्राधिकार जो है ये मिलता है विनियोग अधिनियम से। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, भारत की प्रथम महिला महानिदेशक अर्धसैनिक बल कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो भारत की प्रथम महिला महानिदेशक अर्ध अर्ध सैनिक बल जो हैं अर्चना राम सुंदरम जी हैं। ऑप्शन नंबर डी, भारत की प्रथम महिला महानिदेशक अर्धसैनिक बल कौन है, तो अर्चना रमा सुंदरम जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, भारत की राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो भारत की राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन है, तो राइट आंसर हो जाएगा जयंती पटनायक जी हैं। राइट आंसर है option number A. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है, अंतरिम सरकार के अध्यक्ष कौन थे इनमें से बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो अंतरिम सरकार के अध्यक्ष इनमें से the Viscount Wavell, option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो भारत का प्रधानमंत्री जो है लोकसभा के प्रति अपनी जवाबदारी को जिम्मेदारी लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की राज्य सभा की प्रथम महिला उपसभापति कौन है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो भारत की राज्यसभा की प्रथम महिला उपसभापति वॉयलेट आलवा हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब स्वीकृत हुआ था बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम जो है 18 जुलाई को 1947 में स्वीकृत हुआ था। ऑप्शन नंबर बी यहां सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की प्रथम महिला राजदूत कौन है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो भारत की प्रथम महिला राजदूत विजय लक्ष्मी पंडित जी हैं। ऑप्शन नंबर ए यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में प्रथम नियमित दशकीय जनगणना कब से हुई, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत में प्रथम नियमित दशकीय जनगणना जो है 1881 में हुई थी। राइट आंसर है option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है, भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय संविधान की प्रकृति जो है, प्रकृति में संघीय किंतु भावना में एकात्मक है। ये आपके 30 क्वेश्चन पॉलिटी के हैं, प्लस ये आपका सरप्राइज क्वेश्चन है, संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र क्या है? तो दोस्तों ये पॉलिटी के क्वेश्चन में आपने क्या स्कोर किया, कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना स्कोर शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जिससे नोटिफिकेशंस मिल सकें वीडियो के। टेस्ट सेट पेपर दिन भर में 3 टाइम मिलते हैं, सुबह 6 बजे, शाम को 7 बजे और रात में 10 बजे। ये तीनों समय अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग क्वेश्चन सेट पेपर मिलते हैं। पर डे आप इनकी तैयारी कर सकते हैं। तो टाइम याद कर लीजिए, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, अपने स्टेटस पर, फेसबुक के स्टोरी पर, जहां पर भी शेयर कर सकते हैं ज़रूर शेयर करिएगा। वीडियो को अपना पूरा प्यार दीजिएगा, चैनल को अपना पूरा सपोर्ट दीजिएगा। हम आपके लिए ये सीरीज़ पर डे लेकर आते हैं। इससे पहले वाले वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप हमें कमेंट करके वीडियोस मंगा सकते हैं, हम आपके कमेंट पर लिंक शेयर कर देंगे। वीडियो को लाइक ज़रूर करते जाइएगा और लिंक को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।